नमस्कार, स्वागत है आप सभी का YT Education में। सड़सठवीं बीपीएससी परीक्षा देने वाले उन तमाम छात्रों के लिए एक महत्वपूर्ण अपडेट है राष्ट्रीय पुरस्कार और उसके सम्मान को लेकर। इस टॉपिक को नहीं छोड़ना है, क्योंकि देखिए स्टैटिक जीके एक ऐसा पार्ट है जहां पे आपके परीक्षाओं से संबंधित क्वेश्चन रहते हैं और स्टैटिक जीके में ये टॉपिक जो है पुरस्कार और सम्मान वाला, एक क्वेश्चन आपका रहेगा ही रहेगा एग्जाम में। तो इससे जुड़े हुए कुछ फैक्ट हम बताएंगे कि क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किस तरह से क्वेश्चन रहते हैं, कुछ थियोरेटिकल पार्ट लेकर आए हैं, लेकिन ध्यान से देखिएगा आप लोग। और आपको यहाँ से परीक्षा में जो छात्र तैयारी कर रहे हैं जी हाँ बीपीएससी के लिए, उनको शाम को आठ बजे जो है डेढ़ सौ क्वेश्चन का एमसीक्यू कराया जा रहा है, तो वो वीडियो जरूर देखना ना भूलें। आज क्राउन स्पेशल जो बुक आता है उससे रिलेटेड करके जितने भी क्वेश्चन एमसीक्यूज हैं एक सेट में दिया गया है, तो उस सेट को हम लोगों ने आप तक पहुंचाने का प्रयास किया है, तो वो सेट सीरीज भी जरूर शाम को आठ बजे होके जरूर देखेंगे। उसका पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पे भी शेयर कर दूंगा। चलिए तो शुरुआत करते हैं। देखिए प्रश्न कहाँ से पूछेगा, तो सबसे पहला प्रश्न पूछेगा यह राष्ट्रीय और पुरस्कार सम्मान को अगर हम बात करेंगे तो भारत रत्न हमारे देश का एक ऐसा सर्वोच्च सम्मान जो कि नागरिकों को दिया जाता है, जी हाँ भारत रत्न। तो ये एक सवाल एग्जाम में पूछा भी गया है कि भारत रत्न सम्मान जो है कब से दिया जा रहा है, तो याद रखिएगा नाइनटीन फिफ्टी फोर से ये सम्मान दिया जा रहा है। कब से? उन्नीस सौ चौवन से। और भारत रत्न जो है देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन एग्जाम बीपीएससी में ही आया हुआ प्रश्न है। तो अगर आप लोग उठा के देखेंगे तो सिक्सटी वन और सिक्सटी टू वाला जो पेपर था उसमें आपको ये क्वेश्चन था कि भारत का सबसे सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है, और उसमें ऑप्शन थे भारत रत्न, पद्म विभूषण, विभूषण, पद्मश्री और इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक वाले ऑप्शन थे वहाँ पे। तो उसको देखिएगा, वहाँ पे आपको आंसर मिलेगा इसका। तो ये क्वेश्चन यहाँ से रिलेट करेगा जरूर, तो इसको जानना है। देखिए ये जो सम्मान है आपको कौन-कौन से सेक्टर में दिया जाता है, क्वेश्चन पूछ सकता है यहाँ पे कि भारत रत्न जो है किस किस स्तर पे दिया जाता है, तो साहित्य के क्षेत्र में, कला के क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में और उच्चतम स्तर की लोक सेवाओं के क्षेत्र में इसको दिया जाता है। तो ये उच्चतम स्तर का जो लोक सेवा है ये दोस्तों जैसे कि यूपीएससी हो गया जिसमें कि, या फिर ऐसे पद हो गए जिसमें कि आप रहकर अपने देश के लिए बहुत ही ज़्यादा जिससे बड़े काम किए हों, जैसे कि एपीजे अब्दुल कलाम को अभी हाल ही में दिया गया था, या फिर प्रणब मुखर्जी को दिया गया था। तो ऐसे कितने लोगों को सम्मान ये दिया गया है, इसके बारे में भी हम एक सवाल पूछा गया था एग्जाम में, तो वो भी सवाल आपको यहाँ पे आंसर करने होंगे। ठीक है, भारत रत्न जो है ये मेडल पीपल के पत्ते की आकृति का जैसा होता है। आप लोगों को मैं दिखला देना चाहता हूँ वो तस्वीर थोड़ा सा यहाँ पे। तो देखिए हम है यहाँ पे जो गूगल है, विकिपीडिया है, तो ये इस तरह का ये जो है मेडल होता है, अगर आप लोग ये तस्वीरों में देख पा रहे हैं तो।
भारत रत्न जो है आप लोगों का ये अवार्ड है और ये इस तरह का होता है, ये पीतल के मेडल के आकार का होता है, तो इस बात का ध्यान जरूर रखिएगा। अब आपके सामने एक सवाल जरूर उठेगा कि ये सम्मान अभी तक देखिए प्रथम बार किसको किसको दिया गया है। तो आपको, आपको मैं बता दूं कि भारत रत्न जो है, ये जो अवार्ड है, मेडल जैसा कि पीतल जैसा होता है इसका अवार्ड जो, ये सबसे पहले पुरस्कार भारतीय को, है ना, भारत में भारतीय को दिया गया पुरस्कार प्रसिद्ध है और वैज्ञानिक चंद्रशेखर वेंकट रमन को दिया गया। सबसे पहला पुरस्कार प्रसिद्ध वैज्ञानिक चंद्रशेखर वेंकट रमन को दिया गया था। अब लेकिन यहाँ से सवाल ये बनेगा कि भारत रत्न से सम्मानित प्रथम विदेशी कौन थे, है ना। प्रथम विदेशी यानी कि वो भारत के नहीं थे बट उनको भारत रत्न से सम्मान किया गया था, तो वो थे दोस्तों खान अब्दुल गफर खान। ठीक है, आगे आएगा आपको मैं दिखला दूंगा। ठीक है, अगर बात करें दोस्तों भारत के भारत रत्न पाने वाले पुरस्कार में सम्मानित होने वाली प्रथम महिला प्रधानमंत्री, तो महिला प्रधानमंत्री तो भाई इंदिरा गांधी हुई है यहाँ पे, तो उनको ये सम्मान दिया गया था दोस्तों। फिर उसके बाद सवाल पूछेगा कि भारत रत्न से मरणोपरांत, मरणोपरांत यानी कि मरने के बाद उनकी मृत्यु के तत्पश्चात यहाँ पे सबसे जो है पहले प्रधानमंत्री कौन थे जिनको कि ये सम्मान दिया गया, तो लाल बहादुर शास्त्री को दिया गया था मरणोपरांत। भारत रत्न से सम्मानित प्रथम विदेशी, तो देखिए खान अब्दुल अब्दुल गफर खान जो है इनका नाम आ गया। तो ये जो इम्पोर्टेंट फैक्ट थे ये भारत रत्न से रिलेटेड थे। ठीक है, मैं आगे आपको और भी बताऊंगा कि इसमें जो है कितनी राशि आपको दी जाती है, मतलब आपको जो ये सम्मान दिया जाता है तो ये इसमें कौन-कौन से अवार्ड हैं जिसमें कि सम्मान में आपको राशियाँ भी मिलती हैं। ठीक है, तो ये देखिएगा आगे अभी। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पे पद्म पुरस्कार। ये भारत का दूसरा जो है नागरिक ही सम्मान है, पर दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। तो ध्यान रखिएगा, देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से एक है पद्म पुरस्कार, जो कि तीन श्रेणियों में आता है, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। तो ये तीन वर्गों में बांटा गया है दोस्तों। देखिए अब ये जो है कला के क्षेत्र में, सामाजिक कार्यों के क्षेत्र में, सार्वजनिक मामले, विज्ञान और इंजीनियरिंग और व्यापार और उद्योग के चिकित्सा और साहित्य के क्षेत्र में और शिक्षा के क्षेत्र में और खेल प्रशासनिक सेवाओं के क्षेत्र में ये दिए जाते हैं। तो ये आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गया यहाँ से। ये जरूर पूछेगा क्वेश्चन में एग्जाम में कि क्या सामाजिक कार्यों के लिए कौन सा सम्मान दिया जाता है, तो याद रखिएगा दोस्तों ये हमें पद्म पुरस्कार दिए जाते हैं। ठीक है, अब पद्म पुरस्कार को तीन भागों में बांटा गया है, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। एक सवाल यहाँ पे ये भी देखिए क्वेश्चन दिया गया है कि पद्म पुरस्कार कितनी श्रेणियों में प्रदान किए जाते हैं, तो तीन श्रेणियों में याद रखेंगे। तथा यह पुरस्कार किन कार्यों के लिए प्रदान किए जाते हैं, तो ये कला, सामाजिक कार्य, सार्वजनिक मामले, विज्ञान, इंजीनियरिंग, व्यापार, उद्योग, चिकित्सा, साहित्य और शिक्षा और खेल प्रशासन में ये दिए जाते हैं। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके यहाँ से ये रहेंगे। ठीक है, अब जो पद्म विभूषण है वो आपको पूछेगा कि आ, किस से मतलब आ, रूप में दिया जाता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, पद्म विभूषण जो है दोस्तों असाधारण और विशिष्ट सेवा हेतु दिया जाता है पद्म विभूषण। ये मैं थोड़ा सा यहाँ पे आपको रोकना चाहूँगा, ये देखिएगा जो पद्म विभूषण के बारे में बोला जाएगा तो किस क्षेत्र में लिखिए इसको, है ना, असाधारण विशिष्ट सेवाओं हेतु ये पद्म भूषण दिया जाता है। उच्च क्रम की विशिष्ट सेवाओं हेतु पद्मश्री तथा पद्मश्री जो है किसी भी क्षेत्र में विशिष्ट सेवाओं के लिए दिए जाते हैं, ठीक है। तो तीनों का ये ध्यान रखिएगा, पद्म विभूषण असाधारण विशिष्ट सेवाओं के लिए, और ये पद्म भूषण तो उच्च लगा लीजिएगा यहाँ पे, है ना, उच्च क्रम की विशिष्ट सेवाओं के लिए, और पद्मश्री तो किसी भी विशिष्ट सेवाओं में ये दे सकते हैं, ठीक है, जिनमें से ये सारी जो है सेवाएं आती हैं, ठीक है। और इन पुरस्कारों की घोषणा प्रत्येक वर्ष कब किया जाता है, तो 26 जनवरी को किया जाता है दोस्तों, ठीक है, यानी कि गणतंत्र दिवस के अवसर पर किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन आपके एक्सपेक्टेड हुए और जो जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ उसको लिखते चलिएगा। मैं आपका इसका एक जो है ना एम सी क्यूज भी क्यूज करवा दूंगा टेलीग्राम पे, तो वहाँ पे जरूर जोड़ के दे दीजिएगा आप लोग। अब हम बात करेंगे दोस्तों वीरता पुरस्कार की, है ना। वीरता पुरस्कार जो है दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ सवाल बनते हैं एग्जाम में कि भारत का सर्वोच्च वीरता सम्मान जो है वो कौन कौन सा है, जिसमें कि आपको दिया तो अशोक चक्र हो गया, कीर्ति चक्र हो गया, shaurya chakra हो गया। और ये कब से शुरू किया गया है, तो 1967 से ये शुरू किया गया है, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो भारत सरकार के द्वारा उन सैनिकों को जिन्होंने देश की रक्षा के लिए अतुल्य योगदान दिया है अथवा सर्वोच्च बलिदान दिया है, उन्हें इस वीरता के लिए विभिन्न पदकों के सम्मानित किया जाता है। अब देखिए यहाँ पे दो चीज़ें डिस्ट्रीब्यूट की गई है। स्वतंत्रता के बाद यानी कि हमारे इंडिपेंडेंट के बाद भारत सरकार के द्वारा 26 जनवरी 1950 को तीन वीरता पुरस्कार अर्थात परमवीर चक्र, महावीर चक्र और vir chakra शुरू किए गए थे। ये देखिएगा, ये क्वेश्चन पूछेगा एग्जाम में कि भारत सरकार के द्वारा जो है स्वतंत्रता के पश्चात कौन-कौन से वीरता पुरस्कार थे, तो ये तीन नाम याद रखिएगा, परमवीर, महावीर और vir chakra. इसके पश्चात दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखेंगे जो पश्चात भारत सरकार के द्वारा 4 जनवरी उन्नीस सौ बावन को अन्य तीन वीरता पुरस्कार और जोड़े गए। मैंने उनका नाम अभी बताया आपको, जी हाँ, अशोक चक्र, कीर्ति चक्र और shaurya chakra. तो अशोक चक्र श्रेणी वन, अशोक चक्र श्रेणी दो, अशोक चक्र श्रेणी तीन, ये वीरता पुरस्कार में शामिल किए गए और इन पुरस्कारों को जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ से दिया जा रहा है, ठीक है। स्वतंत्रता के बाद 26 जनवरी 1950 से तीन पुरस्कार दिए गए, परमवीर, महावीर और vir chakra, ठीक। लेकिन 1967 में यहाँ पे और भी सम्मान दिए गए, अशोक चक्र जोड़ा गया यहाँ पे, और ये क्रमशः अशोक चक्र, कीर्ति चक्र और shaurya chakra है जो कि 1967 से दिया जा रहा है। और इनके ये तीनों के ये पुनः नाम है ये, ठीक है, ये, ये ध्यान रखना है आपको। अब इन वीरता का जो वरीयता का क्रम है, परमवीर चक्र, अशोक चक्र और महावीर चक्र और कीर्ति चक्र और vir chakra और फिर जाके shaurya chakra है। इस क्रम में ये इनका सम्मान है। यानी कि सबसे टॉप पे अगर पूछेगा कि सर्वोच्च वीरता का जो सम्मान है वो कौन है, तो परमवीर चक्र, उसके बाद अशोक चक्र, महावीर चक्र, कीर्ति चक्र, vir chakra और फिर वे shaurya chakra. तो यहाँ से ये, ये फैक्ट आपको या, याद रखने होंगे। अब देखिए, हम बात करें अगर दोस्तों परमवीर चक्र की, तो यह वीरता के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है, जैसे कि इसको टॉप पे रखेंगे। और इसमें जो मेडल होता है कांच से निर्मित, गोलाकार और अग्रभाग पर केंद्र उभरी हुई रहती है, जिसमें कि राज्य के प्रतीक यानी कि ध्येय सहित यहाँ पे इंद्र के वज्र का चार प्रकृति जो है प्रतिक्रियाएं हैं, प्रतिकृतियां जो हैं ये दिखती हैं यहाँ पे। और इसके भाग में, इसके जो पिछले भाग में, पश्च भाग में दो कमल के फूल के साथ साथ हिंदी और अंग्रेजी में परमवीर चक्र लिखा होता है। इसका फीता जो है दोस्तों सादा बैंगनी रंग का होता है, ये याद रखिएगा। ये क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, ठीक है, इसका कलर पूछ सकता है इसका फीते का, तो मैं आपको ये दिखलाना चाहूँगा। तो ये आप देख सकते हैं तस्वीरों में, ये है परमवीर चक्र, ठीक है, तो ये सम्मान में आपको दिया जाता है दोस्तों यहाँ पर, ठीक है। अब बात करें महावीर चक्र की, तो यह मेडल गोलाकार होता है और स्टैंडर्ड सिल्वर निर्मित होता है और ये अग्रभाग जो है पांच कोनों का बना हुआ होता है और ये जो है दोस्तों केंद्र भाग में राज्य के प्रतीक लगाए हुए रहते हैं। अच्छा, इसके पिछले भाग में दो कमल के फूल के साथ साथ हिंदी और अंग्रेजी में महावीर चक्र लिखा रहता है और इसका फीता जो है सफ़ेद और आधा नारंगी होता है। तो अगर ये सवाल कलर का पूछेगा तो परमवीर चक्र बैगनी कलर और यहाँ पे फीता जो है सफ़ेद और नारंगी कलर का होता है, ये ध्यान रखेंगे। अब हम बात करेंगे दोस्तों अगर vir chakra की, तो ये vir chakra जो है मेडल गोलाकार और स्टैंडर्ड सिल्वर का बना होता है, ठीक है। तो ये ध्यान देखिएगा, ये क्वेश्चन बन सकता है, है ना। और इसके अग्रभाग में पांच कोने होते हैं, है ना। ये जो है एक दो तीन चार पाँच, ये जो कोने देख रहे हैं, ये देख रहे हैं आप लोग, पांच कोने वाला उभरा हुआ एक स्टार है, यानी कि तारा है, और उत्कीर्ण क्रिया इसमें की गई है, यानी कि जो है स्तंभ का यहाँ पे क्रिया किया गया है। और ये प्रतीक भी है हमारे देश का। और पश्चिम भाग में दो कमल के फूल हैं, है ना। पीछे का भाग देखिएगा तो इसमें दो कमल के फूल बनाए गए हैं, साथ में हिंदी और अंग्रेजी में लिखा गया है vir chakra. यहाँ पे दो कमल के ये फूल बनाए गए हैं और ये लिखा गया है vir chakra, ये पीछे का भाग है। तो ये इस तरह से हमारा देखिएगा। लेकिन इसमें एक सवाल जरूर बन जुड़ेगा कि इसका जो है फीता कौन से कलर का होता है, तो आधा होता है दोस्तों, यहाँ पे देखिए कलर तो यहाँ पे थोड़ा सा अलग दिख रहा है, यहाँ पे नारंगी और ब्लैक दिख रहा है, लेकिन ये ब्लैक नहीं होता है। फीता जो है आधा नीला रंग का होता है और अथवा नारंगी रंग का होता है, यानी कि नीला यानी कि ब्लू है ये, है ना, ये डीप ब्लू थोड़ा सा होता है और ये जो है ऑरेंज कलर का होता है। तो ये आप लोग फिगर से देख के तो इतनी सारी चीज़ें समझ गए होंगे, ठीक है। अब इसी के बारे में सारा चीज़ जो है आपको यहाँ से दिया गया है। और यहाँ पे आपको दोस्तों बता दें कि अशोक चक्र का भी कुछ इस तरह से है, जो कि अग्रभाग केंद्र के अशोक चक्र का प्रतिकृति होता है, जिसके चारों ओर कमल का माला और पश्च भाग में हिंदी और अंग्रेजी में अशोक चक्र लिखा रहता है, सेम एज it. और इसका फीता नारंगी और खड़ी लाइन दो बार होता है इसमें, और भागों में विभाजित हरे रंग का होता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखेंगे यहाँ पे। और अगला जो है कीर्ति चक्र, जो भी गोलाकार स्टैंडर्ड सिल्वर का ही बना होता है। अशोक चक्र प्रतिकृति उत्कीर्ण है इसमें, और जो कमल माला से घिरी होती है, और पश्च भाग हिंदी और अंग्रेजी में कीर्ति चक्र इस पे लिखा रहता है। और ये जो है दो नारंगी फीता और खड़ी लाइन जो है वो तीन बार रहता है इसमें, ठीक है, जो कि हरे रंग का इसमें भी होता है। तो कीर्ति चक्र और जो हमारा अशोक चक्र है ये इसी के प्रति में बना रहता है। shaurya chakra की भी बात करें हम यहाँ पे, तो यहाँ पे अग्रभाग में अशोक चक्र की प्रतिकृति उत्कीर्ण होती है, यानी कि अशोक चक्र डला हुआ रहता है, कमल माला से घिरी होती है और पश्च भाग में हिंदी अंग्रेजी में shaurya chakra उस पर लिखा रहता है। अब इसमें तीन नारंगी खड़ी लाइनें हैं जिसमें कि बराबर भागों में विभाजित हरे रंग सा दिया गया है, तो ये भी यहाँ पे shaurya chakra को हो गया। अब देखिए यहाँ पे जो सवाल आपके इस चैप्टर से आएंगे कि पहला सवाल ये बनेगा कि जवाहरलाल नेहरू पुरस्कार कब से प्रारंभ किया गया था, है ना। तो देखिए ये जो पुरस्कार है सन 1965 में प्रारंभ किया गया, पहली चीज। और इस पुरस्कार के तहत ढाई लाख रुपए एवं प्रशस्ति पत्र भी दिया जाता है, यानी कि सर्टिफिकेट दिया जाता है आपको साथ में इस ढाई लाख रुपए। ये कौन सा पुरस्कार है? तो जवाहरलाल नेहरू पुरस्कार, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इससे क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में। और यह पुरस्कार जो है भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद द्वारा प्रशासित किया जाता है। अब यहाँ पे जो सवाल है, अब एक चीज़ और आपको मैं बताना चाहूँगा कि एक यहाँ से क्वेश्चन जरूर रहता है एग्जाम में कि कौन से व्यक्ति को कब किस वर्ष में मतलब उनको ये सम्मान दिया गया है, ठीक है, किस व्यक्ति को कब यहाँ पे ये सम्मान दिया गया। तो देखिए अगर हम सबसे पहले बात करें यहाँ पे, तो सन उन्नीस सौ चौवन में चक्रवर्ती राजगोपालाचारी और डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और चंद्रशेखर वेंकट रमन को ये सम्मान दिया गया था दोस्तों। bharat ratan की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा, bharat ratan से सम्मानित ये व्यक्ति हैं जिनको उन्नीस सौ चौवन में सबसे पहले दिया गया था, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और चंद्रशेखर वेंकटरमन। फिर 1955 में सम्मान दिया गया डॉक्टर भगवान दास, डॉक्टर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया और जवाहरलाल नेहरू को, जो कि हमारे देश के ये पहले प्रधानमंत्री थे। और फिर इनके बाद ये सिलसिला शुरू हुआ और फिर तीन साल के बाद, है ना, ये करीब दो साल के बाद यहाँ पे जो है ये सम्मान देना शुरू किया गया। पंडित गोविंद बल्लभ पंत को दिया गया, फिर अंठावन में दिया गया डॉक्टर घोड़े केशव कर्वे को, 1961 में दिया गया दोस्तों विधान चंद्र राय और राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन को। उन्नीस सौ बासठ में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को दिया गया वही सम्मान। फिर यहाँ पे आपको बता दें कि जो कि हमारे राष्ट्रपति थे पहले, और इनको उन्नीस सौ बासठ में जाके दिया गया। फिर उन्नीस में डॉक्टर जाकिर हुसैन, ये भी हमारे राष्ट्रपति रहे, और डॉक्टर पांडुरंग वामन काणे को दिया गया, और लाल बहादुर शास्त्री को उन्नीस सौ छियासठ में, उन्नीस सौ इकहत्तर में, और चूंकि देखिए लाल बहादुर शास्त्री को मरणोपरांत दिया गया था, याद रखेंगे। और उन्नीस सौ इकहत्तर में इंदिरा गांधी जो कि पहली महिला प्रधानमंत्री थी हमारे देश की, और फिर उसके बाद 1975 में दिया गया दोस्तों वारागिरी वेंकट गिरी को, ठीक है। और ये फिर उसके बाद 1976 में दिया गया कुमार, अ, स्वामी, कुमार, कुमार स्वामी कामराज को, और फिर उसके बाद 1980 में मदर टेरेसा को। तो ये सवाल अक्सर एग्जाम में रहता है कि वो कौन सी पहली विदेशी महिला थी, चूँकि इनको विदेशी महिला तो नहीं कहा जाता है क्योंकि उस समय तक इनको भारत की नागरिकता भी मिल चुकी थी। तो ये विदेशी महिला इन द सेंस कि बाहर से आई और यहाँ पे सेवा जनक में लगी, और उसके ही हित में ये 1980 में महिला मदर टेरेसा को यहाँ पे सम्मान दिया गया भारत रत्न का। उन्नीस सौ तिरासी में आचार्य विनोबा भावे को, और उन्नीस सौ सतासी में खान अब्दुल गफर खान को। अब यहाँ पे एक सवाल आता है कि जो है पहले विदेशी जिनको प्रथम जो है प्रथम भारत रत्न दिया गया, पहले विदेशी, तो ये है दोस्तों यहाँ पे खान अब्दुल गफर खान जो कि पाकिस्तान से हैं। और 1988 में दोस्तों मरुदुर गोपालन रामचंद्रन को दिया गया। फिर उसके बाद 1990 में जाकर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और नेल्सन मंडेला को भी ये सम्मान दिया गया दोस्तों मरणोपरांत। दोस्तों यहाँ पे उन्नीस सौ इक्यानवे में राजीव गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल और मोरारजी देसाई को यह सम्मान मिला। जी हाँ, जिनमें से मरणोपरांत ये सम्मान दिया गया था सरदार वल्लभ भाई पटेल को और मोरारजी देसाई को। राजीव गांधी को उन्नीस सौ इक्यानवे के लिए यहाँ पे दोस्तों यह सम्मान दिया गया भारत रत्न का। बात करें अगर हम दोस्तों यहाँ पे, अ, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद को और जे आर डी टी टाटा को और ये सत्यजीत राय को, ये तीन लोगों को दोस्तों यहाँ पे उन्नीस सौ बानवे में सम्मान दिया गया। या और ए पी जे अब्दुल कलाम, गुलजारी लाल नंदा और अरुणा असफ अली, ये तीन लोगों को फिर उन्नीस सौ संतानवे में जी हाँ ये सम्मान दिया गया। तो ये सारे वो लोग हैं जिनको ये भारत रत्न से सम्मान दिया गया। यहाँ से क्वेश्चन उठा के पूछेगा, जैसे कि ऑप्शन दे देगा कि इनमें से नाम पूछ लेगा कि इनमें से किसको भारत रत्न मिला है, ठीक है, तो ये और वर्ष पूछ देगा, है ना, कि इस वर्ष किसको ये जो है आप लोगों को, अ, सम्मान दिया गया है। तो यहाँ से क्वेश्चन इस तरह से उठा के पूछ सकता है एग्जाम में। फिर उन्नीस सौ अंठानवे की बात करें तो ये एम एस, अ, सुब्बुलक्ष्मी तथा श्री सुब्रमण्यम को दिया गया। वहीं पंडित रविशंकर और प्रोफेसर अमर्त्य सेन को गोपीनाथ और बारदोलोई जयप्रकाश नारायण को उन्नीस सौ उन्यानवे में यह सम्मान दिया गया। 2001 की बात करें तो लता मंगेशकर, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान को यह सम्मान दिया गया। और अगला, अगला हम बात करें दोस्तों 2009 की, तो ये सम्मान भीमसेन जोशी को दिया गया। उसके बाद 2014 में, अ, क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर। अब देखिए ये खेल जगत से ये से पहले खिलाड़ी हैं जिनको कि bharat ratan मिला है, क्योंकि क्रिकेट का भगवान भी इनको माना जाता है भारत में, तो ये सचिन तेंदुलकर हैं। तथा चिंतामणि नगेश रामचंद्रन राव को दिया गया दोस्तों 2014 में साथ में इनके ही, और ये राज्यसभा के सदस्य ही बने थे उस समय, तो ये सम्मान उनको दिया गया। लेकिन एज ए प्लेयर इनको ये खिलाड़ी यहाँ पे 2014 में सम्मान दिया गया था bharat ratan का। याद रखिएगा, क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, पूछा भी गया है। 2015 में अटल बिहारी वाजपेयी और मदन मोहन मालवीय को ये सम्मान दिया गया और फिर 2019 में प्रणब मुखर्जी, भूपेन हजारिका और नानाजी देशमुख को ये सम्मान दिया गया है। तो ये एक पूरा जो है मेरे पास जो लिस्ट है, ये लिस्ट में मैंने आपको उन सभी के नाम बताए जिनको कि ये भारत का सम्मान, bharat ratan सर्वोच्च नागरिक सम्मान होता है, जो कि दिया गया है इस वर्ष में। तो आगे देखते हैं। एक सवाल यहाँ से उठता है दोस्तों कि जो पुरस्कार हैं, जितने भी पुरस्कार हैं, उस किस क्षेत्र से वो संबंधित हैं और उसका पुरस्कार राशि कितना होता है, ये एक सवाल पूछता है एग्जाम में। तो यहाँ से देखिएगा, ज्ञानपीठ पुरस्कार, जी हाँ, जो कि साहित्य के क्षेत्र में मिल दिया जाता है और इसके लिए 11 लाख रुपए राशि प्रदान की जाती है उनको जिनको ये मिलता है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार, ये भी आपको पता है कि फिल्म जगत के लिए दिया जाता है और ये दोस्तों स्वर्ण कमल और 10 लाख रुपए दिए जाते हैं। स्वर्ण कमल जो कि एक पद मतलब, अ, मेडल होता है और ये इसके साथ साथ 10 लाख रुपए का आपको राशि दिया जाता है। तीसरा है दोस्तों सरस्वती सम्मान, जो कि साहित्य के ही क्षेत्र में दिया जाता है और ये दोस्तों 15 लाख रुपए सम्मान के तौर पे एज ए राशि दी जाती है। याद रखिएगा, सबसे अधिक राशि इनकी है, बट ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है सर्वोच्च साहित्य सम्मान है, है ना। अगर कोई पूछ दे दोनों में सरस्वती और ज्ञानपीठ पुरस्कार में क्या अंतर है, तो बस यही कि ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है सर्वोच्च साहित्य क्षेत्र में यह सम्मान है। दोस्तों चौथा है यहाँ पे कि वाचस्पति पुरस्कार, जो कि संस्कृत के साहित्य के क्षेत्र में ही दिया जाता है और यहाँ पे 1 लाख रुपए राशि ही मात्र दी जाती है। ठीक है, ये संस्कृत साहित्य के लिए है, इसको और बढ़ाना भी चाहिए, इसके लिए बहुत लोग अब तो कम हो रहे हैं संस्कृत पढ़ने वाले। व्यास सम्मान जो कि साहित्य के ही क्षेत्र से संबंधित है और यहाँ पे 3.5 लाख रुपए राशि दी जाती है। कबीर पुरस्कार, ये भी सवाल पूछा गया है बीपीएससी में, सामाजिक सद्भाव के लिए करीब 1.5 लाख रुपए यहाँ पे दी जाती है। मेजर ध्यानचंद जो कि खेल रत्न पुरस्कार है, अ, इस नाम को बदला गया है दोस्तों, मैंने आपको पहले भी बताया है क्यूज वगैरह में, rajiv gandhi khel ratna पुरस्कार इसका नाम हुआ करता था, क्योंकि प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के नाम पे वो पुरस्कार दिया जाता था। लेकिन अब जो है इसकी राशि भी बढ़ा दी गई है, जो कि 25 लाख रुपए हो गई है और खेल के क्षेत्र में सराहनीय प्रदर्शन को लेकर यह दिया जाता है दोस्तों, यह मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। अर्जुन पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार जो है खेल के क्षेत्र में दिया जाता है और इसके लिए 15 लाख रुपए आपको दी जाती है।
और ध्यानचंद पुरस्कार, तो ध्यान मेजर ध्यानचंद अलग है यहाँ पे और ये ध्यानचंद अलग है। ये आपके जीवन भर के खेल की उपलब्धियों को लेकर दिया जाता है सम्मान, ठीक है। बट खिलाड़ी एक ही है, मेजर ध्यानचंद हॉकी के प्लेयर रह चुके हैं, ठीक है। एज ए कैप्टन उन्होंने अपना एक वर्ल्ड कप भी लेकर आए थे। तो ये ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पे खेलों के में जीवन भर की उपलब्धियों में ये राशि दी जाती है और ये दस लाख रुपए दी जाती है। कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा, मेजर ध्यानचंद हर वर्ष दिया जाता है, लेकिन आपको ये पच्चीस लाख रुपए है और ये एक बार दिया जाता है दोस्तों ध्यानचंद पुरस्कार उनके जीवन भर के खेल के लिए, किसी भी खिलाड़ी के जीवन भर के खेल के लिए उनकी उपलब्धियों के लिए दी जाती है। अगला सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे देखिए द्रोणाचार्य पुरस्कार, ये ये शिक्षकों को दी जाती है, मतलब कि जो खेल प्रशिक्षित करते हैं, यानी कि आपको एज ए टीचर होते हैं वो खेल के, तो खेल प्रशिक्षण के क्षेत्र में लाइफ टाइम अवार्ड है ये, ठीक है। तो पंद्रह लाख रुपए और नियमित जो है, मतलब कि अगर हर साल का देखें तो ये दस लाख रुपए यहाँ दी जाती है राशि, ठीक है। सवाल अगला होगा यहाँ पे कि धन्वंतरी पुरस्कार, धन्वंतरी पुरस्कार चिकित्सा के क्षेत्र में दी जाती है दोस्तों यहाँ पे, और यहाँ पे शांति भटनागर पुरस्कार, शांति भटनागर स्वरूप भटनागर पुरस्कार जो है ये विज्ञान के क्षेत्र में दी जाती है। धन्वंतरी पुरस्कार के लिए अभी कोई राशि यहाँ पे आवंटित नहीं की गई है और शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार के लिए पाँच लाख रुपए आपको दी जाती है। वहीं पे बोरलॉग पुरस्कार जो है कि पर्यावरण और कृषि के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए यह सम्मान दिया जाता है, इसके लिए भी कोई राशि यहाँ पे आवंटित नहीं है। तो ये जो है इंपॉर्टेंट Facts जो है कि हमने आपको बताए हैं, यहाँ इस क्षेत्र से प्रश्न पूछे ही जाते हैं एग्जाम में, तो जो भी चीज़ें मैंने फैक्ट आपको बताई है उसको एक बार ध्यान में रखिएगा। इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखने के बाद वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। ऑल the best आपके आने वाले आठ मई की इस परीक्षा को लेकर, जहाँ पे बीपीएससी भी देने वाले हैं और आने वाली आगामी परीक्षाओं की तैयारी के लिए भी आपके लिए महत्वपूर्ण होगा ये टॉपिक। जय हिंद।